दोस्तों, एक ऐसी परीक्षा जिसमें परीक्षा लेने वाले ही फेल हो गए। जी हाँ, आजकल नीट की परीक्षा का विवाद चल रहा है। आपको पता ही होगा, नीट की परीक्षा कराने वाली एजेंसी NTA ने पेपर लीक से इनकार किया, लेकिन इन दिनों अखबार नीट की परीक्षा में पेपर लीक की खबरों से भरे पड़े हैं। अखबार चीख-चीख कर कह रहे हैं कि इस परीक्षा की पवित्रता नहीं बची है। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया, लेकिन हमारी सरकार जी जानती है पढ़ेगा इंडिया तो सवाल पूछेगा इंडिया, और जवाबदेही तो आप जानते ही है, कोई जवाबदेही नहीं। इस मामले पर सियासत भी शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी ने कह दिया है कि ये मामला संसद में उठाया जाएगा। अब सरकार तो जवाब देगी नहीं, इसलिए ये मामला जा पहुंचा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने झाड़ लगाते हुए NTA को notice जारी किया। अब दोस्तों सवाल है, नीट परीक्षा में गड़बड़ियां तो है, लेकिन दोषी कौन है? नमस्कार दोस्तों, मैं himanshi kashyap आपके साथ, आप देख रहे हैं janta ki awaz. नीट की परीक्षा सवालों के घेरे में है। सवाल तो पहले से उठ रहे थे, पहले सब कुछ ढका छिपा था, लेकिन अब केंद्र और परीक्षा का आयोजन करने वाली NTA को छोड़कर किसी को इसकी पवित्रता पर यकीन नहीं रह गया। बिहार, हरियाणा और गुजरात की पुलिस इसमें गड़बड़ी की जांच कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि इस परीक्षा की पवित्रता प्रभावित हुई है और उसका जवाब देना होगा। अब अगली सुनवाई 8 जुलाई को होगी। सात राज्यों की उच्च अदालतों में इससे जुड़ी इकतालीस याचिकाएं लंबित है, जिन्हें सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर कराने का प्रयास NTA कर रही है। दोस्तों, आपको पता होगा नीट की परीक्षा पहले से राजनीतिक विवादों में घिरी रही। तमिलनाडु की डीएमके सरकार ने इसके खिलाफ विधानसभा से प्रस्ताव पास कराया और कई बार केंद्र सरकार से अपील की है कि इसे खत्म किया जाए, मेडिकल में दाखिले का अधिकार पहले की तरह राज्यों को दिया जाए। खैर, ये एक अलग विवाद है, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसके प्रश्न पत्र लीक होने, छात्रों को नकल कराने, छात्रों की परीक्षा पास कराने के लिए संस्थागत रूप से गड़बड़ी करने और चुनिंदा छात्रों की मदद करने का आरोप लगा है। दोस्तों, ये सिर्फ प्रश्न पत्र लीक होने या सिर्फ नकल कराने का मामला नहीं है। इस बार की परीक्षा में कई स्तर पर गड़बड़ी हुई है, जिसमें सबसे पहली गड़बड़ी ये है कि परीक्षा के लिए आवेदन करने की समय सीमा समाप्त हो जाने के बाद एक दिन के लिए क्यों विंडो ओपन किया गया।
ऐसा नहीं है कि समय सीमा समाप्त होने पर उसे एक दिन बढ़ाया गया। समय सीमा 16 मार्च 2024 को समाप्त हो गई थी और उसके 24 दिन के बाद 9 अप्रैल को अचानक विंडो ओपन कर दिया गया। पहले कहा गया कि उस दिन थोड़े से छात्रों ने आवेदन भरे, लेकिन अब पता चल रहा है कि 24,000 से ज्यादा छात्रों ने उस एक दिन में आवेदन किया। अब सवाल ये है, क्या किसी खास परीक्षार्थी या परीक्षार्थियों के समूह को मौका देने के लिए विंडो ओपन किया गया था? अब जब पूछा जा रहा है कि इन 24,000 छात्रों में से कितने छात्रों ने इस साल की परीक्षा क्वालिफाई की है, तो NTA की ओर से इसकी जानकारी नहीं दी जा रही। और दूसरी गड़बड़ी यह है कि बिहार, झारखंड, ओडिशा, कर्नाटक जैसे राज्यों के कुछ चुनिंदा छात्रों ने गुजरात में गोधरा का जय जलाराम स्कूल परीक्षा केंद्र के रूप में क्यों चुना? ज्यादातर छात्रों का परीक्षा केंद्र अपने राज्य की सीमा के अंदर होता है, फिर कुछ चुनिंदा छात्रों ने गुजरात के गोधरा में एक निश्चित स्कूल को कैसे चुना? क्या गुजरात के इस केंद्र पर कुछ खास बंदोबस्त किया गया था जिसका फायदा उन छात्रों को मिला जो वहां परीक्षा देने गए? बताया जा रहा है कि इस परीक्षा केंद्र पर अनेक छात्रों के अभिभावकों ने फिक्सिंग की थी। छात्रों से कहा गया था कि वे अगर सवाल का जवाब नहीं जानते हैं तो उसे छोड़ देंगे, बाद में उनके जवाब भरे जाएंगे। इसका खुलासा होने के बाद गुजरात पुलिस ने 5 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें 4 लोग परीक्षा केंद्र से जुड़े हैं और एक स्थानीय कोचिंग का संचालक है। साथ में पुलिस को करोड़ों रुपए के लेन देन के सबूत भी मिले हैं। और इसी तरह की गड़बड़ी बिहार पुलिस ने भी पकड़ी है। बिहार पुलिस झारखंड के हजारीबाग के एक केंद्र की जांच कर रही है। वहां प्रश्न पत्र लीक होने की बात कही जा रही है। उस सेंटर पर 8 छात्रों को 720 में से 720 अंक मिले हैं। इसके अलावा कुछ अन्य छात्रों को 716 से 719 तक अंक मिले हैं। कहा जा रहा है कि एक निश्चित परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में शामिल हुए छात्रों को परीक्षा से 4 घंटे पहले प्रश्नों का सही जवाब याद कराया गया था। इसके लिए भी प्रति छात्र लाखों रुपए के लेन देन की जानकारी मिली है। वहां भी पुलिस जांच कर रही है। अब तो पुलिस ने छात्रों को भी जांच में शामिल होने के लिए बुलाया है। अब आते हैं तीसरी संस्थागत गड़बड़ी पर, और यह है कि एक हजार पाँच सौ तिरसठ छात्रों को ग्रेस मार्क्स दिए गए, जिसकी वजह से अचानक परफेक्ट स्कोर करने वालों की संख्या बहुत बढ़ गई। आमतौर पर NEET यूजी की परीक्षा में 720 का परफेक्ट स्कोर किसी को नहीं आता, अगर कभी आया भी तो 2 या 3 छात्रों को इतने अंक मिलते हैं। लेकिन इस साल 67 छात्रों को परफेक्ट 720 मार्क्स मिले हैं। कहा जा रहा है कि अनेक छात्रों को परीक्षा के दिन किसी न किसी कारण से कम समय मिला या उनका समय प्रभावित हुआ, इसलिए उनको ग्रेस मार्क्स मिला।
हरियाणा के भी कुछ छात्रों को ग्रेस मार्क्स मिला है, लेकिन हरियाणा के जिस परीक्षा केंद्र पर छात्रों को ग्रेस मार्क्स मिले हैं, वहां की प्रिंसिपल का कहना है कि उनके सेंटर पर किसी भी छात्र को कम समय नहीं मिला था और ना ही किसी छात्र का समय प्रभावित हुआ था। अब आप ही बताइए, ऐसे में क्या इस बात की जांच नहीं होनी चाहिए कि उस सेंटर पर कैसे ग्रेस मार्क्स दिए गए? करीब 44 ऐसे छात्र हैं जिनको ग्रेस मार्क्स देने का कोई ठोस आधार ही नहीं है। इस बार की परीक्षा में एक चौंकाने वाला ट्रेंड यह भी दिखा कि उच्च स्कोर लाने वाले छात्रों की संख्या में चार गुने से ज्यादा की बढ़ोतरी हो गई। NTA के अपने आंकड़ों के मुताबिक 620 से 720 अंक लाने वाले छात्रों की संख्या औसतन 13 से चौदह हजार के बीच रहती है। पिछले साल तेरह हजार दो सौ इक्यानवे छात्रों को इतने अंक मिले थे, लेकिन इस साल 620 से 720 अंक लाने वालों की संख्या साठ हजार के करीब पहुंच गई। आप खुद देखो और सोचो कितनी तरह की गड़बड़ी है। पहले आवेदन की तारीख बीत जाने के बाद विंडो ओपन करके चौबीस हजार से ज्यादा आवेदन लेना, फिर चुनिंदा छात्रों का सेंटर उनके गृह राज्य से बाहर गुजरात में एक निश्चित केंद्र पर निर्धारित होना, इसके बाद चुनिंदा छात्रों को ग्रेस मार्क्स देना ताकि उनका ओवरऑल परसेंटेज बहुत बढ़ जाए। टेलीग्राम पर प्रश्न पत्र लीक होना, परीक्षा में धांधली करके बाद में प्रश्न पत्र में सही उत्तर भरना, परीक्षा से पहले छात्रों को सही जवाब याद कराना, इतनी शिकायतें हैं। और जब उनका मुद्दा उछलने लगा तो NTA ने जांच का जिम्मा अपनी ही संस्था के प्रमुख को सौंप दिया। जब मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा तो अचानक NTA ने कह दिया कि वह ग्रेस मार्क्स हटाकर स्कोर कार्ड जारी करने को तैयार है और जिन छात्रों को ग्रेस मार्क्स मिले थे उनको फिर से परीक्षा का विकल्प देने को भी तैयार है। इसके लिए 23 जून को परीक्षा की तारीख भी तय कर दी गई। अब सवाल ये है, अगर किसी तरह की गड़बड़ी नहीं हुई और NTA में क्लैट की परीक्षा में अपनाए जाने वाले नियम को NEET यूजी पर लागू किया तो फिर इतनी हड़बड़ी में वह पीछे क्यों हट रही है? वह क्यों नहीं सुप्रीम कोर्ट में अपने फैसले का बचाव कर रही? और सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि जब इतनी गड़बड़ियों की सूचना है तो शिक्षा मंत्री ने कैसे इतने भरोसे से कह दिया कि प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ है? हालांकि बाद में उन्होंने जांच और दोषियों को सजा आदि देने की बात कही, लेकिन पहले दिन तो उन्होंने भी इस पूरी प्रक्रिया में शामिल लोगों को क्लीन चिट दे दी।
खैर, आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Janta ki Awaz. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर पहली बार Janta ki Awaz news channel को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और घंटी जरूर बजाएं, चैनल की भी और सरकार की भी। आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जनता का साथ दीजिए और उसकी ताकत बनिए, Janta ki Awaz बनिए और हो सके तो इसके लिए चैनल को ज्वाइन भी करें।